Hello Doston, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, चंगे भले होंगे। तो दोस्तों, आज की जो रेसिपी हम बनाने वाले हैं ये रेसिपी है देसी अंडा और चिकन मिक्स रेसिपी। तो दोस्तों, इसके लिए मैंने लिया है 500 ग्राम चिकन और अपने चिकन को हम गोल्डन कलर आने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। दोस्तों, जब तक हमारा चिकन फ्राई हो रहा है तब तक हम अंडे को उबाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है आठ पीस देसी अंडा। एक बर्तन में आपने पहले पानी रख लेना है और ठंडे पानी में ही अंडे को डाल देना है। जब सारे अंडे आप पानी के अंदर ऐड कर देंगे तो इसमें हाफ टी स्पून आपने नमक भी साथ में ऐड कर देना है ताकि अंडा अच्छे से उबल जाए। नमक डालने से आपको फ़ायदा ये मिलेगा कि अंडा टूटे फूटेगा नहीं और अंडा को छीलना बहुत आसान हो जाएगा। नमक को ऐड कर देने के बाद आपने इसको अच्छे से ढक देना है और पहला उबाल आने तक वेट करना है। दोस्तों, जब तक हमारा अंडा उबल रहा है तब तक हमने जो चिकन फ्राई के लिए रखा है उसका साइड पलट देंगे ताकि अच्छे से दोनों साइड में चिकन हमारा गोल्डन कलर का फ्राई हो जाए। जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक साइड अच्छे से पक चुका है चिकन, तो दूसरा साइड भी इसको पलट लेना है। तब तक हमारा अंडा भी उधर उबल कर तैयार हो जाएगा। आइए दोस्तों, मैं अब आपको दिखाता हूं कि हमारा अंडा देखिए किस तरह से पानी में उबाल आना शुरू हो गया है। अब हमने अपने गैस के फ्लेम को बंद कर देना है और अंडे को खोल देना है। अंडे को गर्म पानी से निकाल कर आप एक अलग बर्तन में रख लें और लगभग दो चार मिनट तक वेट करें। उसके बाद इसमें आप ठंडा पानी डाल दें, क्योंकि अंडे में जब आप ठंडा पानी डालेंगे तो इसका स्किन जो है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। फिर इसको छीलना बहुत आसान हो जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि अंडा किस तरह से उबला है और इसको छीलना कितना आसान हो गया है। वीडियो अगर आज की आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और आप अगर मेरे चैनल पर इस टाइम तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अपने तमाम दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि ये रेसिपी ज़्यादा से ज़्यादा लोग बनाकर खा सकें। अंडे को लगभग पाँच सात मिनट तक ठंडे पानी में रखने के बाद अब हम अंडे को छीलेंगे। तो देखिए दोस्तों कि किस तरह से इसको छीलना अब बिल्कुल आसान हो गया है और कितना ईज़िली जो है इसका स्किन वो रिमूव हो रहा है। तो आपने जब भी अंडे को उबालना है तो इसी तरीके से उबालना है। तो फाइनली दोस्तों, हमारा अंडा उबल कर तैयार हो चुका है। अब हम आपको ले चलते हैं अपने रेसिपी के और प्रोसेस की तरफ। तो अब हम देखेंगे अपने चिकन को। लगभग हमारा चिकन भी जो है वो देखें कि किस तरह से गोल्डन कलर का, बिल्कुल ब्राउन कलर का हो चुका है। अब हमने अपने चिकन को ऑयल से बाहर निकाल लेना है। चिकन को जब ऑयल से बाहर निकाल लेंगे तो आज हम रेसिपी बनाने के लिए इसी ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। और दोस्तों, हमने जो अंडे उबाल के रखे हुए हैं उसमें इस तरह से ये देखें आप, छोटे-छोटे से इसमें जो है वो कट लगा लेने हैं ताकि अंडा जो है वो आपका अच्छे से फ्राई होगा और तेल वगैरह जो है उड़ने लगते हैं, वो भी आपका तेल वगैरह नहीं उड़ेगा। और दोस्तों, मैंने जो आज की अंडा और चिकन की जो रेसिपी के लिए अंडा लिया है, ये Desi Anda है। आप चाहे तो कोई सा भी अंडा इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है, आपके पास जो भी मिल जाए आप उस अंडे का इस्तेमाल कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए। अंडे को दोस्तों आपने ऑयल में इस तरह से हिलाते रहना है ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। जैसा कि इस वक्त आप देख रहे हैं कि अब अंडा जो है वो बिल्कुल ब्राउन कलर का फ्राई हो चुका है। अब अंडे को ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। और दोस्तों, आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि मेरी वीडियो को आप इतना देखते हैं, पसंद करते हैं, तो मुझे हौसला मिलता है और मुझे काम करने का एक नया शौक़ पैदा होता है। तो इसी तरह आप मेरे वीडियोस को देखते रहें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे शुक्रिया का मौका ज़रूर दें। तो फाइनली हमने अपने अंडे को भी फ्राई कर लिया है और ऑयल से रिमूव कर लिया है। अब इसमें हम कटे हुए तीन चार पीस प्याज, जितना भी आप देखें कि आपके हिसाब से जितना भी प्याज की ज़रूरत हो, तो इसमें कटे हुए प्याज हमने इसको भी ब्राउन कलर आने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। जब तक प्याज ब्राउन कलर का हो रहा है तब तक हम जो है वो अदरक और लहसुन को चॉप करके, यानी छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके, जैसा कि इस वक्त आप देख रहे हैं कि लहसुन अदरक का इस तरह से चॉप किया हुआ टुकड़ा आपने इसके अंदर डालना है ताकि इसका जो जायका टेस्ट है वो बहुत बेहतरीन बन सके। अब इसको तकरीबन पाँच मिनट तक अच्छे से हम मिलाएंगे ताकि प्याज थोड़ा सा और ब्राउन हो जाए और हमने जो अदरक लहसुन इसके अंदर ऐड किया है वो भी अच्छे से पक जाए। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि हमारा प्याज जो है वो बिल्कुल ब्राउन कलर का हो गया है। अब इसके अंदर हमने दो पीस टमाटर को कट करके ऐड करना है। दोस्तों टमाटर को आपने इसी टाइम ऐड करना है, क्योंकि अगर आप इस टाइम पे टमाटर को ब्राउन प्याज में ऐड करेंगे तो इसका जो एक टेस्ट निकलता है वो टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा और आप जिन्हें भी ये खिलाएंगे बनाकर वो आपकी तारीफ़ करेंगे कि वाह जी वाह, क्या आपने रेसिपी बनाया है। तो टमाटर दो पीस ऐड करने के बाद इसको अच्छे से भून लेना है तकरीबन पाँच से सात मिनट तक। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि तकरीबन इसको चार पाँच मिनट तक मैंने अच्छे से चला लिया है। अब इसके अंदर हमने थोड़ा सा पानी डालना है। दोस्तों हमने पानी इसमें इसलिए डाला है क्योंकि अब हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। तो पानी अगर डाल के मसाले ऐड करेंगे तो ये प्याज जो है ये और ज़्यादा पकेगा नहीं, क्योंकि इससे ज़्यादा अगर प्याज और पक गया तो वो जल जाएगा और इससे हमारी रेसिपी का टेस्ट जो है वो बिगड़ जाएगा। सबसे पहले इसमें एक टेबल स्पून हमने नमक ऐड किया है। आप चाहे तो अपने रेसिपी के हिसाब से ऐड करें। और एक टेबल स्पून के करीब ही कश्मीरी लाल मिर्च, उतना ही हल्दी पाउडर और एक टेबल स्पून के करीब ही हमने इसमें ऐड किया है जीरा पाउडर। टेस्ट को थोड़ा और बढ़ाने के लिए एक टेबल स्पून काली मिर्च और लगभग एक टेबल स्पून के करीब ही घर में पीसा हुआ गरम मसाला। तो आज की रेसिपी में जो मसाले हमने इस्तेमाल करने थे वो सब मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है, चला लेना है और इसको तकरीबन पाँच सात मिनट के लिए हमने ढक के छोड़ देना है ताकि हमारे जो मसाले हैं वो अच्छे से पक जाएं। तो आइए इसको ढक देते हैं और पाँच मिनट के बाद मैं आपको दिखाता हूं कि हमारे मसाले जो हैं वो किस तरह से तैयार हुए हैं। लगभग पाँच सात मिनट मैंने इसको ढक के छोड़ा हुआ था और आप देख रहे होंगे इस टाइम कि देखें किस तरह से एक अच्छा सा कलर भी आ गया है मसालों का और हमारा मसाला लगभग जो है वो पक चुका है। तो अब हमने अपने गैस का फ्लेम कर लेना है हाई और इसको पाँच से सात मिनट तक अच्छे से इस तरह भूनना है। तो दोस्तों मसाले लगभग हमारे वो भुन चुके हैं। तो अब इसके अंदर हमने चिकन को ऐड करना है, क्योंकि चिकन को इस टाइम पे आप ऐड करेंगे तो ये मसाले जो हैं वो चिकन के अंदर जो है आसानी से चले जाएंगे और चिकन जो है वो खाने में बहुत ही टेस्टी हो जाएगा। दोस्तों आपने आज की रेसिपी को बनते हुए देखा है, आपने कमेंट्स करके बताना है कि इस रेसिपी का नाम मैं क्या रखूं, क्योंकि मैंने इस रेसिपी को आज फर्स्ट टाइम बनाया है तो मैं इसका नाम नहीं जानता। आप जो बताएंगे मैं वही नाम इसका रखने वाला हूं। अब चिकन जो है वो लगभग भुन चुका है। तो इसके अंदर जो हमने अपने अंडे फ्राई करके रखे हुए हैं वो देसी अंडे फ्राई किए हुए इसके अंदर ऐड करेंगे और उसको भी तकरीबन चार पाँच मिनट तक अच्छे से मसालों में चला लेंगे ताकि अंडों के अंदर भी जो है वो मसाले अच्छे से चले जाए। अच्छा दोस्तों, अंडा को ऐड करने से पहले हमने फिर एक स्टिक लेकर और इस तरह से छोटे-छोटे फिर कट लगा लेने हैं ताकि मसाले जो हैं वो अंडे के अंदर अच्छे से जा सकें। और दोस्तों वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है और मैं बहुत ही आराम से बहुत ही अच्छे से मैं रेसिपी बनाकर आपको दिखाता हूँ। तो इसके लिए आपने वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा, क्योंकि मैं इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो बनाकर इस चैनल पे अपलोड करता हूँ, वो आपको सबसे पहले मिल जाया करेंगी। दोस्तों अंडे को कट लगाकर ऐड करने के बाद हमने अच्छे से मसाले चिकन और अंडों को भून लेना है ताकि ये मसाले जो हैं वो आपस में अच्छे से मिल जाएं। और अब इस रेसिपी में जो आखिरी चीज़ हम डालने वाले हैं वो आखिरी चीज़ भी आप देख कर जाए, क्योंकि उसके बगैर आज की रेसिपी जो है वो बिल्कुल अधूरी है। तो अब इसके अंदर जो हम ऐड करने वाले हैं वो है कटे हुए धनिया पत्ती और हरी मिर्च। दोस्तों धनिया पत्ती और कटी हुई हरी मिर्च को डाल देने के बाद लगभग लगभग हमारा रेसिपी बनकर हो चुका है तैयार। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी है कमेंट्स में ज़रूर बताइए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।